हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां साउथ चाइना सी पर विवाद के बीच पहली बार इंडोनेशिया पहुंची भारत की सिंधु केसरी पनडुब्बी ड्रैगन को हुई बड़ी टेंशन। जी हां दोस्तों, बताएंगे क्या है बड़ी खबर और इसी बीच बताएंगे जहां चीन ने ताइवानी इलाकों में फिर कर दी है बड़ी घुसपैठ। जी हां, रक्षा मंत्रालय का अब तक का सबसे बड़ा दावा दोस्तों, और साथ ही साथ बताएंगे जहां pakistan में आतंकवाद है एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री। जी हां दोस्तों, बताएंगे किसने यह बड़ी बात कही और साथ ही साथ दोस्तों बताएंगे जहां amit shah जी के बिहार दौरे से पहले बहुत बड़ा अलर्ट जारी, स्टिंगर मिसाइल ने उड़ाई पुलिस की नींद। बताएंगे क्या है ये स्टिंगर मिसाइल। तो दोस्तों हर तरह की जानकारी आपको बताने वाले हैं, तो आराम से बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारतीय सेनाओं का जमकर समर्थन करते हैं, साथ ही मानते हैं कि मेरा भारत महान है और भारतीय सेना पूरे विश्व में नंबर वन सेना है। तो इस वीडियो को भी कर दीजिए लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हाँ, तो चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां साउथ चाइना सी पर विवाद के बीच पहली बार इंडोनेशिया पहुंची भारत की सिंधु केसरी पनडुब्बी, जिसके बाद पूरे चीन में मच गया है तहलका। जी हाँ, बता दें साउथ चाइना सी पर चीन के दावे की वजह से दुनिया भर में टेंशन है। यहाँ के पानी से लेकर विभिन्न तत्वों पर ड्रैगन अपना दावा करता है। इस वजह से चीन की पश्चिमी देशों के साथ कई बार आमना सामना भी हो चुका है। इन विवादों के बीच पहली बार भारत की पनडुब्बी इंडोनेशिया पहुंची है। मालूम हो कि चीन और इंडोनेशिया में भी साउथ चाइना सी को लेकर विवाद है। ऐसे में भारत की पनडुब्बी का इंडोनेशिया पहुंचने के बाद माना जा रहा है कि ये चीन के लिए टेंशन से कम नहीं है। तीन हजार टन की डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बी आईएनएस सिंधु केसरी बुधवार को इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता पहुंची। वहां तक पहुंचने के लिए पनडुब्बी ने सुंडा स्ट्रेट को पार किया। नौसेना के एक वरिष्ठ अधिकारी ने टाइम्स ऑफ इंडिया को बताया है कि भारतीय युद्धपोत अक्सर इंडोनेशिया और अन्य आसियान देशों का दौरा करते हैं। ये पहली बार है जब कोई पनडुब्बी पहुंची है। ये तैनाती देश के पानी के नीचे की लड़ाकू ताकत को रेखांकित करती है। ये एक अन्य अधिकारी ने बताया है कि भारत और इंडोनेशिया ने कई क्षेत्रों में अपने रणनीतिक और रक्षा सहयोग का विस्तार किया है। विशेष रूप से पीएम नरेंद्र मोदी जी की दो हज़ार अठारह में देश की यात्रा के दौरान हुए एक नए रक्षा सहयोग समझौते के बाद इसका विस्तार हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारत ब्रह्मोस के तट आधारित एंटी शिप सिस्टम की तीन मिसाइल बैटरी की सप्लाई करेगा। ये एक काफी घातक यानी कि गैर परमाणु हथियार है जो कि दो सौ नब्बे किलोमीटर की रेंज के साथ दो दशमलव आठ में ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना अधिक स्पीड में उड़ती है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में इस खबर को सुनते ही पूरे चीन महकमे में दहशत जरूर फैल गई होगी दोस्तों। बस चीन का रिएक्शन आना बाकी है, जैसे ही रिएक्शन आएगा सबसे पहले आपको बताएंगे। लेकिन अपने भारत के लिए बड़ी अच्छी खबर है दोस्तों, ऐसे में इस वीडियो को शेयर करना तो बनता ही है। तो दोस्तों हमेशा की तरह सपोर्ट करते हुए वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर जरूर कर दीजिएगा।
बात करते हैं एक और, और बड़ी खबर की, जहां पर चीन ने ताइवानी इलाकों में फिर कर दी बड़ी घुसपैठ। रक्षा मंत्रालय का बड़ा दावा, सैंतीस सैन्य विमान और छह नौसैनिक जहाजों का चला पता। बता दें, चीन और ताइवान के बीच चल रहे तनाव के बीच चीन ने एक बार फिर घुसपैठ की कोशिश की। ताइवान के रक्षा मंत्रालय ने दावा किया है कि चीन ने एक बार फिर घुसपैठ का प्रयास किया है। ताइवान के आसपास सैंतीस सैन्य विमानों और छह नौसैनिक जहाजों का पता चला है। इससे पहले भी ताइवान इस तरह का दावा कर चुका है। ताइवान के रक्षा मंत्रालय का कहना है कि गुरुवार की रात में चीन ने एक बार फिर घुसपैठ का प्रयास किया। इस दौरान सैंतीस चीनी सैन्य विमानों और छह नौसैनिक जहाजों को ताइवान के क्षेत्र में पाया गया। इससे पिछले महीने ताइवान के आसपास इकतीस चीनी सैन्य विमानों और चार नौसैनिक जहाजों का पता चला था। तब रक्षा मंत्रालय ने कहा था कि चीन के इकतीस सैन्य विमानों में से बारह विमानों ने ताइवान जल डमरू मध्य की मध्य रेखा को पार किया और ताइवान के दक्षिण पश्चिम वायु रक्षा पहचान क्षेत्र यानी ए डी I Z में प्रवेश किया। साथ ही ताइवान ने दावा दिया था कि हमारी मिसाइलें किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। बता दें कि बीते उन्नीस जनवरी को ताइवान के राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय ने एक ट्वीट में कहा था कि ताइवान के आसपास सोलह पीएलए विमान और तीन पीएलए जहाजों का आज सुबह छह बजे पता चला है, जिसके बाद आरओसी सशस्त्र बलों ने स्थिति की निगरानी की है और इन गतिविधियों का जवाब देने के लिए लड़ाकू हवाई गश्ती विमान, नौसेना के जहाजों और भूमि आधारित मिसाइल प्रणालियों का काम सौंपा गया है। बात करते हैं दोस्तों अगली और बड़ी खबर की, जहां फिर एक बार जयशंकर जी ने pakistan की कंगाली के कारण गिना दिए हैं। दोस्तों pakistan में कहा आतंकवाद है एक इंडस्ट्री, नहीं सुधरेंगे इनके हालात। बता दें कंगाली और फटे हाल की स्थिति के बीच दुनिया भर में भीख मांगने वाले pakistan को एक बार फिर से भारतीय विदेश मंत्री जयशंकर जी ने सीख देने की कोशिश की है और कहा है कि जिस देश का प्रमुख इंडस्ट्री ही आतंकवाद है, यानी biggest industry of the country आतंकवाद, तो फिर उस देश की स्थिति में कभी सुधार नहीं हो सकता है। पिछले कुछ दिनों में जयशंकर जी का pakistan की बदहाल आर्थिक हालातों पर दूसरी टिप्पणी है और इससे पहले उन्होंने कहा था कि भारत श्रीलंका की तरह pakistan की मदद नहीं करेगा। आपको बता दें भारतीय विदेश मंत्री जयशंकर जी ने गुरुवार को कहा है कि कोई भी देश मुश्किल स्थिति से बाहर नहीं आ सकता है यदि उसका मूल उद्योग ही आतंकवाद है। जयशंकर जी ने गुरुवार को पुणे में विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित वार्षिक एशिया आर्थिक संवाद में कहा कि इस विशेष संबंध यानी भारत pakistan की संबंध की वास्तविकता यह है कि इसमें एक मूलभूत मुद्दा है जिसे हम नहीं टाल सकते और हमें इस पर बात करने से बचना नहीं चाहिए। और ये मुद्दा आतंकवाद का है, क्योंकि जिस क्षण आप किसी बात करने की बात करते हैं और फिर वो आतंकवाद उस बातचीत के इर्द गिर्द घूमते हैं। जयशंकर जी ने आगे कहा कि और हमें इस बात से इनकार नहीं करना चाहिए कि उस रिश्ते में कौन सी मूलभूत समस्याएं हैं और जिस तरह एक देश को अपने आर्थिक मुद्दों को ठीक करना होता है, ठीक उसी तरह एक देश को अपने राजनीतिक मुद्दों को भी ठीक करना होता है, एक देश को अपने सामाजिक मुद्दों को ठीक करना होता है। उन्होंने कहा कि कोई भी देश कभी भी कठिन परिस्थितियों से बाहर नहीं निकलेगा और समृद्ध शक्ति नहीं बनेगा यदि उसका मूल उद्योग आतंकवाद है। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत कड़े शब्दों में बड़े ही प्यार से जयशंकर जी ने pakistan को आईना दिखा दिया है दोस्तों, लेकिन क्या इसके बावजूद भी pakistan को शर्मिंदगी होगी दोस्तों, या फिर वो गर्व से आतंकवाद को और बढ़ावा ही देगा? क्या लगता है आपको एक भारतीय नागरिक होने के नाते comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ दोस्तों बात करते हैं एक और खबर की, जहां यूनाइटेड नेशन में भारत ने फिर से pakistan को लताड़ा है दोस्तों और कह दिया है कि पड़ोसी मुल्क आज भी है आतंकियों की जन्नत। जी हां, जयशंकर जी के बाद भारतीय काउंसलर प्रतीक माथुर का सबसे बड़ा बयान। जी हां, संयुक्त राष्ट्र महासभा से जहां भारत ने एक बार फिर pakistan को उसकी हकीकत से वाकिफ कराया है। भारत ने कहा है कि pakistan आज भी आतंकियों के लिए सुरक्षित ठिकाना बना हुआ है। भारतीय काउंसलर प्रतीक माथुर ने कहा कि पाकिस्तानी प्रतिनिधि दल ने कई ऐसे मौकों का जिक्र किया है जिसमें भारत ने राइट टू रिप्लाई के तहत उसे जवाब दिया है। जी हां, प्रतीक माथुर ने कहा कि pakistan वो देश है जिसने हमेशा ही आतंकियों को सुरक्षित पनाह दी है। माथुर की यह टिप्पणी दोस्तों विदेश मंत्री जयशंकर जी की तरफ से आतंकवाद पर दिए गए बयान के जस्ट बाद आया है। ऐसे में अब पूरा भारत दोस्तों pakistan को आईना दिखा रहा है कि जो आज तुम्हारी स्थिति है उसके पीछे का सबसे बड़ा और मुख्य कारण वो आतंकवाद ही है। आतंकवाद को खत्म करो, तुम्हारा देश संवर जाएगा, वरना pakistan इतिहास में ही बनकर रह जाएगा। आप लोग क्या कहते हैं दोस्तों, अपनी राय अवश्य दीजिएगा, लेकिन वीडियो को लाइक जिन्होंने अभी तक नहीं किया है प्लीज लाइक का बटन दबा दीजिएगा। बढ़ते हैं एक और खबर की तरफ, जहां यूक्रेन युद्ध के एक साल होने पर रशिया के खिलाफ ताबड़तोड़ एक्शन एफएटीएफ से सस्पेंड करके अब यूएस जापान की भी नई पाबंदियां। बता दें, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ ने यूक्रेन युद्ध को लेकर रशिया की सदस्यता सस्पेंड कर दी है। एफएटीएफ ने अवैध और बिना उकसावे वाले सैन्य हमले को लेकर शुक्रवार को मॉस्को के खिलाफ ये कदम उठाया। वित्तीय कार्रवाई कार्यबल की ओर से जारी एक आधिकारिक बयान में ये जानकारी दी गई है। एफएटीएफ ने कहा है कि रूसी सैन्य कार्रवाई हमारे मूल सिद्धांतों के विपरीत है, जिसका उद्देश्य वैश्विक वित्तीय प्रणाली की सुरक्षा और अखंडता को बढ़ावा देना है। पेरिस में आयोजित एफएटीएफ अधिवेशन के बाद बयान जारी किया गया। इसमें कहा गया है कि रशिया के यूक्रेन पर अवैध और बिना उकसावे वाले हमले के एक साल बाद एफएटीएफ यूक्रेन के लोगों के प्रति गहरी सहानुभूति जताता है। आतंकवाद के वित्त पोषण की निगरानी करने वाली वैश्विक संस्था ने कहा है कि वो यूक्रेन के खिलाफ रूसी हमले की कड़ी निंदा करती है। बयान में कहा गया है कि रूस की ओर से पिछले एक साल में बर्बर और अमानवीय हमलों को तेज किया गया है। साथ ही मॉस्को की ओर से महत्वपूर्ण सार्वजनिक बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया गया है। चलते हैं दोस्तों अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां रशिया से ही जुड़ी दोस्तों बड़ी खबर है, जहां बांग्लादेश ने आखिर यूक्रेन युद्ध के बीच रशिया से क्यों लिया है पंगा। बौखलाए मॉस्को ने राजदूत को कर दिया तलब। बता दें, रशिया और बांग्लादेश के संबंध इन दिनों मुश्किलों हालात से गुजर रहे हैं। बांग्लादेश ने हाल में ही एक रूसी मालवाहक जहाज को अपने बंदरगाह पर रुकने की अनुमति देने से इनकार किया था। इसके बाद रूस ने बांग्लादेशी राजदूत को बुलाकर कड़ी आपत्ति दर्ज करवाई है। रूस और बांग्लादेश के संबंध हमेशा से अच्छे रहे हैं। इसके बावजूद रूसी मालवाहक जहाज को रोकने की अनुमति न देकर बांग्लादेश ने मुसीबत मोल ले ली है।
बांग्लादेश इन दिनों गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहा है। ऐसे में उसे बाकी के विकासशील देशों की तरह सस्ते रूसी तेल की भी जरूरत है, लेकिन इस घटनाक्रम ने दोनों देशों के रिश्तों को गंभीर नुकसान पहुंचाया है। आखिर क्या था मामला आपको बता दें। दरअसल पिछले साल नवंबर में एक रूसी जहाज उर्सा मेजर, जिसे स्पार्टा थ्री भी कहते हैं दोस्तों, वो बांग्लादेश के रूपपुर परमाणु विद्युत केंद्र के लिए उपकरणों को लेकर रूस से रवाना हुआ था। यह जहाज दिसंबर में बंगाल की खाड़ी में पहुंच गया था, लेकिन यूक्रेन युद्ध के कारण अमेरिका ने उनहत्तर रूसी जहाजों को लेकर पाबंदी का ऐलान कर दिया था। इसमें उर्सा मेजर जहाज भी शामिल था। इसी कारण से बांग्लादेश ने इस जहाज को मोंगला बंदरगाह पर ठहरने की इजाजत नहीं दी थी। इसके बाद रूसी जहाज सामान के साथ बांग्लादेशी जल सीमा के बाहर से भारत के हल्दिया बंदरगाह पहुंचा और सामान उतार दिया। तब भारत ने कहा था कि वो संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंधों को छोड़कर किसी भी अन्य देश के प्रतिबंधों को नहीं मानता है। जी हाँ, इस पर रूसी विदेश मंत्रालय ने कहा है कि बांग्लादेश के लिए सामान लेकर जाने वाले रूसी जहाज को वहां बंदरगाह पर रुकने की इजाजत न देने के मामले में हमने बांग्लादेश के राजदूत को तलब किया है। जी हां दोस्तों, बहरहाल बिना किसी बड़े कारण के दोस्तों बांग्लादेश ने अब रशिया से पंगा ले लिया है। बहरहाल आगे क्या होता है दोस्तों आपको सबसे पहले बताएंगे। चैनल पर अगर नए आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और हमारे फैमिली के मेंबर जरूर बन जाइएगा। चलते एक और खबर की तरफ, जहां जम्मू कश्मीर में शहीद पुलिसकर्मी अली मोहम्मद गनी के बेटे को आतंकियों ने मारी गोली की बड़ी खबर। जी हां, जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में शुक्रवार यानी 24 फरवरी को आतंकियों ने गोलीबारी की। जम्मू कश्मीर पुलिस ने ट्वीट करके बताया है कि अनंतनाग के बिजबेहरा के हसनपोरा तवेला इलाके में मस्जिद के बाहर आतंकवादियों ने गोलियां चलाई, जिसमें एक व्यक्ति घायल हो गया। पीड़ित की पहचान आसिफ गनी के रूप में, जो कि शहीद हेड कांस्टेबल अली मोहम्मद गनी के बेटे हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने कहा है कि घायल आसिफ को इलाज के लिए अस्पताल लेकर जाया गया। इलाके की घेराबंदी कर दी गई है। एक हफ्ते पहले ही श्रीनगर के बेमीना इलाके में आतंकियों ने एक सरकारी कर्मचारी पर फायरिंग की थी। पीड़ित जम्मू कश्मीर के राजस्व विभाग में कार्यरत था और हमले में बच गया क्योंकि गोलियां निशाने से चूक गई थी। टीआरएफ ने इस हमले की जिम्मेदारी ली थी और कहा था कि अधिकारी अतिक्रमण हटाने के अभियान में शामिल था। चलते हैं दोस्तों अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां pakistan और श्रीलंका की राह पर जा सकता है नेपाल। चीन के ऋण जाल में फंसने की सबसे बड़ी आशंका की सबसे महत्वपूर्ण खबर बता दें, यदि नेपाल सरकार ने ऋण जाल कूटनीति को लेकर बेहद सावधानी नहीं बरती तो उसे भी श्रीलंका और pakistan जैसे आर्थिक हालात का सामना करना पड़ सकता है। पोखरा में हुई विमान दुर्घटना ने नजदीकी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सुर्खियां बटोरी और इस हादसे में विमान में सवार सभी बहत्तर लोगों की मौत हो गई थी। इस हवाई अड्डे को बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पहल के तहत चीन की सहायता से बनाया गया था और इसके वित्त पोषण पर भ्रम की स्थिति के कारण विवाद रहा। ये आरोप लगते रहे हैं कि इस पहल के तहत चीन की ऋण कूटनीति ऋण जाल कूटनीति में परिवर्तित हो सकती है और इसके तहत विकासशील देशों में महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को प्रायोजित करना और फिर ऋण जाल के आधार पर उन सरकारों को प्रभावित करना शामिल है। पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के अलावा नेपाल ने अभी अभी दो प्रमुख परियोजनाओं भैरहवा में गौतम बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और राजधानी काठमांडू में चोभर ड्राई पोर्ट का निर्माण पूरा किया है। ऐसे में इनमें से कोई भी महंगी परियोजना प्रभावी ढंग से काम नहीं कर रही है और यदि किसी परियोजना की व्यावसायिक रणनीति अप्रभावी है या बिना कठोर तैयारी के स्थापित की गई है तो यह अंतर्राष्ट्रीय समुदाय और भावी पीढ़ियों के लिए बेहद नकारात्मक संदेश है। ऐसे में दोस्तों ये सबसे बड़ा जाल हो सकता है नेपाल के लिए China का। जी हाँ दोस्तों, और चीन के ऋण जाल में नेपाल को फंसाने की सबसे बड़ी चाल कामयाब हो सकती है China की। आप क्या कहते हैं दोस्तों, क्या नेपाल जिसका दोस्तों भारत के साथ रोटी बेटी का संबंध है वो चीन के जाल में फंस जाएगा? क्योंकि दोस्तों करंट में जो नेपाल की सरकार है वो थोड़ी सी या यूं कह ले भारत से ज्यादा ही China की तरफ मुड़ी हुई है। अब इस चीज को नजर में रखते हुए दोस्तों अपनी राय आप लोग जरूर दीजिएगा। देखते हैं क्या कहती है हमारी भारत की जनता। साथ ही साथ दोस्तों बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जहां कम खर्च से दूर होगा कर्ज। पाकिस्तानी मंत्रियों का अब फाइव स्टार होटल और बिजनेस क्लास में सफर करना हो गया मना। जी हाँ, या यूं कह ले सपना हो गया। बता दें आर्थिक बदहाली से गुजर रहे pakistan की स्थिति ये है कि सरकार में बैठे मंत्रियों तक को खर्च में कटौती करने को कहा गया है। pakistan के मंत्रियों के अब बिजनेस क्लास में सफर करने और विदेश यात्रा के दौरान फाइव स्टार होटलों में ठहरने पर रोक लग गई है। इसके अलावा उनकी सैलरी में भी कटौती का फैसला लिया गया है। दिवालिया होने से बचने की जद्दोजहद कर रहे pakistan ने खर्चों में कटौती शुरू कर दी है ताकि आईएमएफ से साढ़े छह अरब डॉलर का लोन हासिल हो सके। pakistan खर्चों में कमी के जरिए सात सौ चौसठ मिलियन डॉलर जुटाना चाहता है, जिसके लिए पीएम शहबाज शरीफ ने तो यहां तक संकेत दे दिए हैं कि आने वाले समय में और सख्तियां लागू हो सकती हैं। उन्होंने बुधवार को कहा है कि जुलाई में अगला बजट आने वाला है, इस दौरान कुछ और कटौतियों करने का फैसला लिया जा सकता है। अब दोस्तों जब वहां के नेताओं मंत्रियों के लिए बड़ा एक्शन लिया गया है दोस्तों, तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि pakistan की अब क्या स्थिति है और कितना गर्त में जा चुका है। एक बार को दोस्तों मंत्री लोग ना दिखाने के चलते लग्जरी गाड़ियों का और होटल में नहीं रुकेंगे, लेकिन दोस्तों पीठ पीछे पैसा तो जरूर मारेंगे सरकार का। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं दोस्तों क्योंकि ये पाबंदी सिर्फ सरकार की ओर से मंत्रियों पर लगाया गया है ताकि जनता अपने खर्चे कम कर सके, लेकिन दोस्तों रियलिटी और वास्तविकता क्या है वो आप सभी जानते ही हैं pakistan में होने क्या वाला है। बात करें दोस्तों एक और बड़ी खबर की, लेकिन मेरा भारत महान कहना मत भूलिएगा। चलते हैं खबर की ओर, जहां आंतरिक मंत्री pakistan के सनाउल्लाह के खिलाफ जमानती वारंट गिरफ्तारी के दे दिए गए हैं आदेश। बता दें pakistan की एक आतंकवाद रोधी अदालत ने शुक्रवार को आंतरिक मंत्री राणा सनाउल्लाह के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। अदालत ने सनाउल्लाह के खिलाफ अगस्त 2022 में पंजीकृत मामले को लेकर यह कार्रवाई की है। उन पर न्यायपालिका को धमकाने और सरकारी अधिकारियों की जिम्मेदारियों को पूरा करने से रोकने का आरोप है।
डॉन समाचार पत्र की रिपोर्ट के मुताबिक 2021 में pakistan मुस्लिम लीग नवाज के नेता सनाउल्लाह ने न्यायपालिका को उसके काम से रोकने और पंजाब पुलिस अधिकारियों के बच्चों को मारने की धमकी दी थी। इसके बाद ये मामला पंजाब प्रांत के गुजरात शहर में आतंकवाद विरोधी अदालत के सामने लाया गया। डॉन की रिपोर्ट में कहा गया है कि अदालत ने कानून प्रवर्तन अधिकारियों को सनाउल्लाह को गिरफ्तार करने और 7 मार्च को अदालत के सामने पेश करने का निर्देश दिया है। सनाउल्लाह के खिलाफ दर्ज शिकायत में कहा गया है कि उन्होंने यह भाषण न्यायपालिका, मुख्य सचिव, आयुक्त और देश के लोगों को आतंकित करने के लिए दिया था। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां Joe Biden की जगह लिया पूर्व राष्ट्रपति ओबामा का नाम। व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी की फिसली जुबान। बता दें, अमेरिका में व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव काराइन जीन पियरे से एक बहुत बड़ी भूल हो गई, जिसका उन्हें तुरंत एहसास हो गया। दरअसल काराइन जीन पियरे की जुबान फिसल गई और उन्होंने गलती से मौजूदा राष्ट्रपति Joe Biden को प्रेसिडेंट ओबामा कह दिया। हालांकि जिनने तुरंत अपनी गलती सुधार ली और माफी मांग ली, लेकिन तब तक पूरी घटना लाइव टीवी पर कैद हो गई थी। बताते चले कि व्हाइट हाउस की तरफ से प्रतिदिन मीडिया को अलग अलग मुद्दों पर ब्रीफ किया जाता है। इसी क्रम में गुरुवार को प्रेस ब्रीफिंग चल रही थी। हाउस की press secretary Karine Jean Pierre विश्व बैंक के नए अध्यक्ष को लेकर मीडिया को बता रही थी। इसी दौरान गलती से उनकी जुबान फिसल गई और उनसे बहुत बड़ी भूल हो गई। अगली खबर की बात करते हैं, जहां ऑस्ट्रेलिया में बुलंद हो रहे खालिस्तानियों के हौसले, अब भारतीय दूतावास को बनाया निशाना। बता दें, खालिस्तानी समूह द्वारा ऑस्ट्रेलिया में मंदिरों में तोड़फोड़ करने के कुछ दिनों बाद अब ब्रिस्बेन में भारतीय वाणिज्य दूतावास पर हमला किया गया। खालिस्तानी समर्थकों ने भारतीय वाणिज्य दूतावास पर खालिस्तानी झंडे भी फहराए। ये हमला 21 फरवरी को क्वींसलैंड के ब्रिस्बेन में हुआ था। ब्रिस्बेन में भारत की वाणिज्य दूत अर्चना सिंह ने 22 फरवरी को कार्यालय में खालिस्तान का झंडा लगा हुआ पाया। उन्होंने तुरंत क्वींसलैंड पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने बाद में झंडे को जब्त कर लिया और किसी भी तत्काल खतरे को दूर करने के लिए भारत के मानद वाणिज्य दूतावास के चारों ओर जांच की काउंसलर अर्चना सिंह ने द ऑस्ट्रेलिया टुडे को बताया, पुलिस हमें सुरक्षित रखने के लिए क्षेत्र की निगरानी कर रही है। हमें पुलिस प्रशासन पर पूरा भरोसा है। बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर की तरफ, जहां यूनाइटेड नेशन में वोटिंग पर भारत की अनुपस्थिति पर यूक्रेन ने दे दिया बड़ा बयान। बता दें, रशिया की तरफ से यूक्रेन में जारी हमलों के बीच भारतीय समय अनुसार गुरुवार देर रात संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए में एक प्रस्ताव पारित किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यूक्रेन में व्यापक न्याय संगत और अस्थायी शांति तक पहुंचने की आवश्यकता पर एक प्रस्ताव को पारित किया। 141 सदस्यों ने प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया, जबकि सात ने इसका विरोध किया। तो वहीं चीन और भारत सहित 32 सदस्य मतदान के दौरान अनुपस्थित रहे, अब्सेंट रहे। यूएनजीए ने एक गैर बाध्यकारी प्रस्ताव पारित किया है। ये प्रस्ताव रशिया से शत्रुता समाप्त करने और यूक्रेन से सैनिकों की वापसी का आह्वान करता है। वोटिंग में भारत के शामिल न होने पर अब यूक्रेन का बयान आया है।
यूक्रेन के राजदूत इवान कोनोवलोव ने शुक्रवार को कहा कि एक एक विश्वसनीय भागीदार के रूप में यूक्रेन भारत के समर्थन पर भरोसा करता है। उन्होंने आगे कहा कि यूएन में प्रस्ताव को अपनाया गया और भारत के मतदान से दूर रहने की स्थिति निश्चित रूप से हमारे लिए एक संवेदनशील मुद्दा है। हम भारत के समर्थन पर भरोसा करते हैं और हमारे बीच निश्चित रूप से एक भरोसेमंद रिश्ता है। उम्मीद है कि ये भविष्य में हमारी मदद करेगा। जी हाँ, साथ ही साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां amit shah के बिहार दौरे से पहले बहुत बड़ा अलर्ट हुआ जारी। स्टिंगर मिसाइल ने उड़ाई पुलिस की नींद। बता दें केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी के बिहार दौरे को लेकर एडीजी यानी सुरक्षा ने अलर्ट जारी किया है। इसके तहत पटना, बेतिया और बगहा पुलिस कप्तान समेत आईजी, डीआईजी के साथ प्रमंडलीय आयुक्त को अलर्ट किया गया है। एडीजी ने कहा है कि हेलीपैड और हेलीकॉप्टर की सुरक्षा मानक के रूप अनुरूप होनी चाहिए। लोगों को नियंत्रित करने के लिए हेलीपैड के चारों तरफ मजबूत बैरिकेडिंग और सक्षम पदाधिकारी की तैनाती होनी चाहिए। साथ ही हेलीकॉप्टर की सुरक्षा के लिए पर्याप्त संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती होनी चाहिए। हेलीकॉप्टर के लैंड करने के दौरान हवा के दबाव से झंडा, बैनर आदि उड़ने की आशंका रहती है। इसको ध्यान में रखते हुए हेलीपैड के पास झंडे, बैनर आदि ना रहे, ये सुनिश्चित करने के लिए कहा है। साथ ही कहा है कि आतंकवादियों के पास अधिक दूरी तक मार करने वाले रॉकेट स्टिंगर मिसाइल होने के चलते विशिष्ट व्यक्तियों की सुरक्षा पर खतरा अधिक बढ़ गया है। इसको ध्यान में रखते हुए हेलीपैड के फनल एरिया में सघन गश्ती करके उसे सुरक्षित करने की आवश्यकता है। जी हाँ, गौरतलब है कि केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी शनिवार को बिहार पहुंचेंगे यानी आज, और इस दौरान वो पश्चिमी चंपारण के जैन साहू उच्च विद्यालय में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके साथ स्वामी सहजानंद सरस्वती जी की जयंती पर भी आयोजित किसान मजदूर समागम में पहुंचेंगे। यहाँ वे वो पटना साहिब गुरुद्वारा भी जाएंगे। चलते हैं दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने की जमकर तारीफ तो गदगद हुए तेमजेन इमना, बोले गुरुजी ने बोल दिया हम तो धन्य हो गए। जी हाँ, नागालैंड में 27 फरवरी को विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इस बीच नागालैंड में भाजपा की जीत को सुनिश्चित करने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी चुनाव प्रचार कर रहे हैं। शुक्रवार के दिन पीएम नरेंद्र मोदी नागालैंड में चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने नागालैंड भाजपा प्रमुख तेमजेन इमना अलांग की खूब तारीफ की। इसका एक वीडियो तेमजेन इमांग अलांग द्वारा शेयर कर अनोखा कैप्शन भी लिखा गया। उन्होंने लिखा कि हमारे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष तेमजेन इमना ने नागालैंड को दुनिया के सामने बखूबी पेश किया है। उनको पूरा देश सुनता है। वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर नागालैंड और नॉर्थ ईस्ट के लोग को शानदार तरीके से रिप्रेजेंट किया है। मैं भी सोशल मीडिया पर उनको देखता रहता हूँ। उन्होंने कहा कि हम तो बस धन्य हो गए। साथ ही साथ दोस्तों आपको अंतिम खबर बता दें, जहां सावधान कोई और कर रहा क्या आपके पैन कार्ड का इस्तेमाल, तो तुरंत करें चेक, नहीं तो पड़ सकता है बहुत बड़ा लफड़ा। जी हाँ, पैन कार्ड एक अहम सरकारी आईडी है, इसका इस्तेमाल कई कामों के लिए किया जा सकता है, चाहे लोन लेना हो या टैक्स भरना हो, पैन कार्ड बेहद ही जरूरी होता है। वैसे तो ये आपके पास ही रहता है और किसी के पास जाने की कोई गुंजाइश नहीं होती है, लेकिन फिर भी पैन कार्ड फ्रॉड को लेकर कई खबरें सामने आ रही है। ऐसे में हम ये खबर आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों। ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि क्या आपके पैन कार्ड का कोई इस्तेमाल गलत तरीके से तो नहीं कर रहा, या कोई आपका पैन कार्ड ही तो इस्तेमाल नहीं कर रहा। बता दें कि आप कैसे पता लगा पाएंगे दोस्तों कि किसी ने आपका पैन कार्ड इस्तेमाल तो नहीं किया है। तो दोस्तों वो जानकारी हमें स्क्रीन पर दे दी है, आप देख पा रहे होंगे, पढ़ पा रहे होंगे। दोस्तों आप अलग अलग वेबसाइट के जरिए ये चेक कर सकते हैं, जिसमें Trans Union CIBIL, Equifax, Experian, Paytm payment bank, bank Bazaar या सीआरआईएफ हाई मार्क शामिल है। बाकी सारी जानकारी स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। बहरहाल ऐसे में कितने भाइयों को डाउट था दोस्तों को कि उनका पैन कार्ड किसी द्वारा इस्तेमाल किया गया होगा। ऐसे में दोस्तों ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।